Let's crack UPSC CSE current affairs में आज जो हम डिस्कशन कर रहे थे पहले से स्पीशीज सीरीज का, वह सीरीज जिससे यूपीएससी प्रश्न पूछता ही पूछता है, जहां 21 स्पीशीज है जिसमें से एक स्पीशीज हमने किया था, एक जीव हिम तेंदुआ। उस सीरीज में आज यह दूसरा टॉपिक है समुद्री गाय डुगोंग, जिस पर यूपीएससी दो क्वेश्चन पूछ चुका है। इस सीरीज में ये सारे स्पीशीज हम डिस्कस करेंगे जो 2021, 22, 23 के प्रीलिम्स के लिए भी यूजफुल है और इन पर लगातार 2012 से प्रश्न पूछा जा रहा है। इवन 2020 के प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा गया था। इनमें क्या पूछता है इसको हमने डिटेल में डिस्कस किया था जब हमने हिम तेंदुआ डिस्कस किया था, और उसी को कंटिन्यू करते हुए हम इसे आगे डिस्कस करेंगे। Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म, और यहां जो हम कर रहे हैं वह कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स कर रहे हैं, बट अपनी तैयारी को फाउंडेशन से पूरा करने के लिए आप Unacademy ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको live class, live test, quizzes structured format में आपके कोर्सेज की तैयारी वह और ये सब कुछ अनलिमिटेड एक्सेस जो है आपको वहां पर उपलब्ध होगा। इसके लिए प्लस प्लेटफॉर्म और आइकॉनिक प्लेटफॉर्म दो फीचर्स अवेलेबल हैं, जहां आइकॉनिक प्लेटफॉर्म में आपको 1-to-1 mentorship, personal guidance वह उपलब्ध होगी। प्लस कोर्स में वह फीचर्स नहीं है, और यहां आप इसको Amit Jain as a referral code use करते हुए जो है ले सकते हैं। न है केवल यूपीएससी अपितु जो अन्य पीसीएस है उसके लिए भी आप यह कोड यूज कर सकते हैं। यह है जो हम सीरीज कर रहे हैं केवल यूपीएससी के लिए नहीं, अन्य स्टेट पीसीएस एग्जाम के लिए। जिस तरह उन्होंने एक टर्न लिया है एनवायरमेंट के क्वेश्चन की तरफ, इसके लिए यह सीरीज आपके लिए उन एग्जाम के लिए भी यूजफुल होगी। आइकॉनिक प्लेटफॉर्म भी आप ले सकते हैं, जहां 1 ईयर की fees 64,000, apply referral code Amit Jain, fees 57,600। अब मेरे बारे में, my name is Amit Jain, co founder of the core IAS and GSHindi.com। इस साल UPPSC second rank Sangeeta Raghav is one of my student from offline classes, current affairs, answer writing in courses की। तो आप मेरे से जुड़े रहने के लिए आप टेलीग्राम चैनल unacademy_Amit Jain जो है इससे, या Unacademy पर जो स्पेशल क्लासेस जो फ्री है वहां पर Amit Jain DC 1785 से जुड़ सकते हैं, जहां अभी ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है उसे आप जो है कवर कर सकते हैं, एनसीईआरटी की और एडवांस की। इसके अलावा Unacademy ने ऑप्शनल के लिए स्पेशल कोर्सेस लॉन्च की हैं, जहां 44 ऑप्शनल से में से आपको एक ऑप्शनल चूज करना होता है, वह भी यहां तैयारी करवाई जा रही है। आप इसकी भी तैयारी यहां से कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं स्पीशीज सीरीज में डुगोंग। बट सबसे पहले प्रश्न जो यूपीएससी पूछता है, क्योंकि हमें प्रश्न का अंदेशा होना चाहिए कि यूपीएससी प्रश्न क्या पूछता है, अदरवाइज हम तैयारी तो कर ही रहे हैं, हार्डवर्क तो बहुत करते हैं, बट एक निश्चित दिशा न होने की वजह से हम सफलता की दहलीज से लौट आते हैं। यहां पर अगर हम प्रश्न देखें, यह प्रश्न यूपीएससी ने 2015 में पूछा है, डुगोंग समुद्री काऊ पर, जहां प्रश्न था भारत में पाए जाने वाले स्तनधारी डुगोंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अब यह जो प्रश्न है वह स्पेसिफिक डुगोंग पर उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूछा है। जैसे 2020 में बारहसिंगा पर प्रश्न पूछा है, शाकाहारी समुद्री जानवर है, भारत के पूरे समुद्री तट के साथ पाया जाता है। यह भारतीय अधिनियम 1972 के अधिनियम 1 जो है अनुसूची 1 के तहत अधिक है, विधिक संरक्षण दिया गया है। यह हमने जब हिम तेंदुआ पढ़ा था तो हमने देखा था कि हमें किसी भी स्पीसीज के बारे में क्या जानना है, कितना जानना है, क्या फैक्ट जानने हैं, तो उसी फैक्ट्स की तर्ज पर यूपीएससी ने 2015 में यह प्रश्न पूछा है। यह एक स्पीसीज पर है, बट 2019 और 2020 में यूपीएससी ने अपना वह पैटर्न चेंज किया है, जहां आपको स्वयं सोचना होगा स्टेटमेंट पर, कुछ स्पीसीज को याद रखना होगा और उस स्पीसीज से आप उस ऑप्शन पर पहुंचेंगे। जैसे यह प्रश्न 2019 का है, जहां यह जो ऑप्शन है समुद्री स्तनपाइयों की कुछ प्रजातियां, कुछ जातियां शाकभक्षी होती है। अब यहां एग्जैक्टली आपको यह नहीं मालूम होगा कि क्या वास्तव में होती है, बट अगर आप एग्जाम में समुद्री गाय को याद कर लेते हैं, समुद्री गाय डुगोंग आपको याद आ जाता है, तब आप इस ऑप्शन को कर पाने में सक्षम होंगे और इससे फिर आप अपनी जो है चांसेस इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बढ़ा सकते हो। वह है प्रोबेबिलिटी, because यह एग्जाम प्रोबेबिलिटी का है, एब्सोल्यूटनेस का नहीं है। और हर क्वेश्चन से आपको अपनी वह प्रोबेबिलिटी इंक्रीज करनी, क्योंकि एक्चुअल में फाइट इस एग्जाम में 45 क्वेश्चन के बाद चालू होती है और यह फाइट रहती है 55 क्वेश्चन तक। और यह एक क्वेश्चन हर बार हमें लगता है अभी तो हम बस एक क्वेश्चन से चूके हैं, और वही एक क्वेश्चन कब तक पंचवर्षीय योजना बना देता है हमें पता नहीं लगता है। और यह खासकर मुखर्जी नगर मायानगरी में हो भी रहा है, क्योंकि हम उस एक क्वेश्चन के लिए प्रयास नहीं करते हैं।
वह एक क्वेश्चन के लिए, उस एक क्वेश्चन को क्लियर करने के लिए आपको बहुत ज्यादा प्रयास करना होता है और उसके लिए आपको डायरेक्शन में पढ़ना है। चलिए शुरुआत करते हैं डुगोंग। डुगोंग पर जो पहला फैक्ट हमें जानना है उसका आईयूसीएन स्टेटस। इसका आईयूसीएन स्टेटस है वह है वल्नरेबल। हमने हिम तेंदुआ सीरीज में पूरे आईयूसीएन के वर्गीकरण देखे थे, तो उसको मैं अलग से वापस डिस्कस नहीं कर रहा हूं। पहले वीडियो में जो स्पीसीज सीरीज में सेकंड वीडियो था और स्पीसीज जो पहला हमने डिस्कस किया था उसमें हमने डिस्कस किया था यह आईयूसीएन के अकॉर्डिंग वल्नरेबल। फिर इसके हम देखते हैं रेंज कहां यह मिलता है। यह अगर हम देखें यह है इस एरिया में प्रशांत और हिंद महासागर मिल रहा है आपको, यहां अटलांटिक में यह नहीं मिलेगा। और यहां भी यह प्रशांत और हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पानी ट्रॉपिकल वाटर में यह मिलता है। इसके साथ ही यह छिछले पानी में, शैलो वाटर में मिलता है, क्योंकि यह कोस्टल तटीय इलाकों में मिलता है। यह तो हो गया वैश्विक रेंज। भारत में अगर रेंज देखें तो ये भारत में देखिए ये यहां से यहां, तो यह उत्कल कोस्ट नहीं मिलता है, बंगाल कोस्ट पे नहीं मिलता है। तो यह यहाँ गल्फ ऑफ मन्नार, इवन यहाँ अंडमान निकोबार, कच्छ की खाड़ी और यह पश्चिमी तट यहाँ पर मिलता है। तो ये डायग्राम आपको विजुअल तौर पर याद रहना चाहिए, पूरे भारत में नहीं मिलता, यह भी याद रहना चाहिए। फिर इसके बाद इसके स्पेसिफिक कुछ विशेषताओं पर आते हैं कि इसकी क्या क्या खुद की स्वयं की विशेषताएं हैं। जैसे हाथी पर इस बार यूपीएससी ने उसकी विशेषता पर प्रश्न पूछ लिया था, ऐसे ही यहां पर यह प्रश्न पूछ सकता है। यह जो है शाकभक्षी है, यह हर्बिवोर है। फिर यह एक मेमल है, स्तनधारी है, यह एक स्तनधारी है। नेक्स्ट, यह तटीय इलाकों में मिलता है, यह हमने पहले देखा था। यह 70 साल 70 इयर्स तक जीवित रह सकता है, 70 इयर्स तक जीवित रह सकता है। इसकी लेंथ जो है, लंबाई, वह 3 मीटर तक, 3 मीटर तक हो सकती है। यह स्तनधारी है तो इसको बार बार ऑक्सीजन लेने के लिए समुद्र की सतह से बाहर आना पड़ेगा। तो यह 3 से 12 मिनट तक समुद्र में रह सकता है, उसके जस्ट बाद उसको सांस लेने के लिए बाहर आना ही पड़ेगा। फिर इसका भोजन, इसका जो भोजन है वह सी ग्रास, इसका जो भोजन है वह है सी ग्रास, समुद्री घास, समुद्री घास इसका जो है वह भोजन है। और इस समुद्री घास को खाकर यह जो है जीवित रहता है, समुद्री घास को खाकर यह जीवित रहता है। इसके बारे में और फैक्ट हम जानते हैं, तो यह आपको फैक्ट्स याद रखने हैं इसके बारे में कि यह शाकभक्षी है, शाकभक्षी है। यह 70 साल तक जीवित रह सकता है, 3 से 12 मिनट तक, 3 से 12 मिनट तक यह बाहर रह सकता है, 3 से 12 मिनट तक, और उसके बाद इसे श्वास लेने के लिए बाहर आना ही होगा, आना ही होगा। यह फैक्ट जानने के बाद हमें जानना है इसको खतरा, क्या कारण है कि इसके खतरा हो रहा है, इसके डेंजर क्या है, खतरा। खतरे की अगर बात करें तो जो फिशिंग नेट है जिसमें मछुआरे फिशिंग करते हैं उसमें अनजाने में कई बार यह आ जाता है और इसके कारण यह जो है इसकी डेथ हो जाती है। यह इसके अलावा मानवीय गतिविधियां अन्य जैसे प्रदूषण, जो कोस्टल इलाकों में प्रदूषण है या तेल रिसाव है, ऑयल स्पिल है, इसके अलावा मानव के द्वारा इसकी त्वचा, इसके ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने, इसकी हड्डियों, इनके लिए भी इसका शिकार किया जाता है, जिसके कारण इसकी संख्या कम हो रही है, इसकी संख्या कम हो रही है। ठीक है, फिर हमें जानना है इसके लिए कार्यक्रम, राष्ट्रीय स्तर पर और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कार्यक्रम क्या है। अगर हम इसके कार्यक्रम की बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पर माइग्रेटरी स्पीसीज के लिए, प्रवासी पक्षियों के लिए बॉन कन्वेंशन है, कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज। और सीएमएस कन्वेंशन जो है एक फ्रेमवर्क, ढांचागत अभिशन है, जहां आपने उसी के तहत विभिन्न अन्य स्पीसीज के संरक्षण के लिए कार्यक्रम चालू किए। उसी के तहत डुगोंग पर, समुद्री गाय पर भी जो है कार्यक्रम चालू किया गया है, जो 2008 में चालू किया गया था। भारत ने इस को साइन किया, या डुगोंग पर जो अंडरस्टैंडिंग है, MOU sign हुआ है, वह नॉन बाइंडिंग है। यह एक प्रमुख अंतरराष्ट्रीय कार्यक्रम है डुगोंग के संरक्षण के लिए। इसके अलावा ministry of environment and forest जो है पर्यावरण मंत्रालय MOEFCC, इसके द्वारा task force for conservation of dugong Dugong के संरक्षण के लिए, समुद्री गाय के संरक्षण के लिए एक टास्क फोर्स भी स्थापित की गई है जो डुगोंग से संबंधित इश्यूज, अन्य मुद्दों पर जो है कार्य करिए ताकि इनका संरक्षण ज्यादा से ज्यादा किया जा सके। यह फिर हमें देखना है वन्य जीव अधिनियम, जो हमारा वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972 है, उसमें जो 6 अनुसूचियां हैं उसमें क्या इसका स्टेटस है या कौन सी अनुसूची में, क्योंकि अनुसूची पर एक प्रश्न यूपीएससी पूछता है। तो यह 1972 की अनुसूची 1 में है, जहां इसे हाईएस्ट प्रोटेक्शन दिया गया। अगर आप उसका शिकार करते हो तो आपको कठोर से कठोर सजा जो है वह हो सकती है। यह जो सब कुछ है आयुष डुगोंग के बारे में रिवाइज कर लेते हैं। डुगोंग, डुगोंग शाकभक्षी, डुगोंग जो है स्तनधारी मैमल है, 70 साल तक जीवित रह सकता है, छिछले पानी कोस्टल इलाकों में मिलता है। यह 3 से 12 मिनट तक समुद्र में रह सकता है, क्योंकि स्तनधारी है तो बार बार ऊपर आना ही होगा, ऊपर आना ही होगा। प्रशांत और हिंद महासागर के तटीय इलाकों में मिलता है, उष्णकटिबंधीय पानी में। यह डायग्राम आपको क्लियर होना चाहिए। पूरे भारत के तट पर नहीं मिलता है। इसकी मैक्सिमम संख्या गल्फ ऑफ मन्नार, आपका अंडमान निकोबार, कच्छ में मिलता है। उत्कल कोस्ट और बंगाल की खाड़ी में यह नहीं, यह नहीं। फिर आयुषिन के अनुसार यह है वल्नरेबल, यह है वल्नरेबल। इसके लिए डुगोंग एमओयू सीएमएस के तहत 2008 में आया है इसके संरक्षण के लिए। यह जो है यह डुगोंग के बारे में था। और इसी तरह हम अन्य स्पीशीज जो इंपॉर्टेंट है वह डिस्कस करेंगे, जो यूपीएससी के लिए पेट क्वेश्चन है, जहां यूपीएससी पूछता ही पूछता है। इसमें हमें और भी जो अन्य 19 स्पीशीज हैं उन पर डिस्कशन करना है। आप अपने तैयारी को फाउंडेशन से करने के लिए, बेसिक से एडवांस करने के लिए Unacademy ज्वाइन कर सकते हैं, आइकॉनिक और प्लस प्लेटफॉर्म, और इसके लिए आप रेफरल कोड यूज कर सकते हैं Amit Jain. आपको तैयारी के लिए सबसे बेस्ट जो है आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को रखना और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही आपको अपनी तैयारी को जो है एक निश्चित दिशा देनी है। तो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.